लगी, पलक तनिक हैरानी से मां को देखते, फुसफुसा कर बोली, मां आपके स्वाभिमान को, ये गवारा होगा, सी, बेटा, मेरा स्वाभिमान तो, आज भी अपनी जगह है, पर पती हर स्त्री का अभिमान होता है, उसे कैसे वापस कर दूँ, पलक दोड़ कर अपनी मां के गले से लिप्ट गई, स्वन सिधा के मानने सब को जीवन की नहीं, खुशियों से भर दिया था, हर गिज नहीं, मैं रिया, को अभी सब कुछ बता दूंगी, वो भले ही तैयार, हो जाए पर मैं तैयार नहीं हूँ ऐसी जिन्दगी के लिए, आशुतोष ने बिफरते कोई बात की, तुम्हारे लिए अंजाम अच्छा नहोगा, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, उसका ये रूप देखकर स्मिता में न जाने कहां से, हिम्मत हो, ये शौक भी पूरा कर लो, पैसे की हवस ने तुम्हें अंधा बना दिया है, मुझे ये सोच कर, शर्म आती है कि मैं तुम्हारी पत्नी हूँ, बस आज के, बाद से हमारा कोई संबंध नहीं है, उसी क्षन स्मिता ने अपना सामान समेटा वसहमी, उई पलक का हाथ था में वापस एरपोर्ट की, तरफ निकल गई, रिया तब तक बाहर नहीं आई, थी, आशुतोश ने उसे रोकने की कोई च देश्टा नहीं की, चुप चाप उसे जाते देखता रहा, आते समय समिता के मन में जितनी उमंधव उत्साह था, वापसी का सफर उतना ही कष्ट प्रद था, सारी, घटनाएं एक के बाद एक इतनी तेजी से घटती, चली गई की कहीं कुछ सोचने समझने की गुंजाइश ही नहीं थी, पर अब अकेले सफर में उसके सामने भविश्य की अनेकानेक समस्याएं सिर उठाए खड़ी थी, पूरा जीवन उसे इसी चले गए, विश्वास के दंच के साथ ही बिताना था, नन्ही, पलक का क्या गुनाह था जो उसे पिता के प्यार से वंचित रहना पड नहीं, नारी सब कुछ, बरदाश्ट कर सकती है पर सौत नहीं, बेहत तनाव भरे अगले कुछ घंटे गुजारने के पश्चात, घर वापस पहुंच कर समिता को कुछ राहत मिली, अप्रत्याशित रूप से तीसरे ही दिन बहु को वापस, आया देख मावा बाबुजी हत प्रब रह गए, पर सहमी, चुप खड़ी पलक एवं समिता की उदास वसुजी, आखों से उन्होंने घट चुकी अन्होनी का अंदाजा लगा लिया था, मां को सामने पाकर समिता स्वयम को रोक न सकी और उनके गले लग फूट फूट कर रो पड़ी, जब दिल का गुबा कुछ हलका हुआ, तो उसने उन्हें वहां का पूरा हाल कह सुनाया, सारी, बात सुनकर बेटे की नालायकी से माम बाप को गहरा आगहात पहुचा था, पर अपनी पीरा भूल, कर उन्होंने समिता को सांत्वना देते हुए कहा की, वे सब ठीक करने की कोशिश करेंगे, अब क्या ठीक होगा मा, बचा ही क्या है, मैं, उन पर जबरन कोई रिष्टा थोपना नहीं चाहती, वे, यदी इसी में खुश हैं तो यही सही कह कर समिता, अंदर चली गई, समिता के पहुचने के अगले ही दिन आशुतोश का, फोन आया, रिसीवा उसके पिता ने ही उठाया पिता द्वारा समझाये जाने पर जब उसने खुद को सही ठहराने का प्रयास किया और साल देर साल, बाद उन्हें अपने पास बुला, लेने के लिए कहा, तो उन्होंने उसे कड़ी फटकार, लगाते हुए यहां तक कह दिया कि आज से वे सोच, लेंगे कि उनका एकी बे वे स्वयम उसकी दूसरी शादी करवाएंगे, पर स्मिता ने द्रिर स्वर में इसे नकार दिया, नहीं, बाबु जी, मुझे नहीं करनी है दूसरी शादी, एक, गलती उन्होंने की है, अब मैं दूसरी नहीं करना, चाहती, बस आप लोगों की छत्र चाया बनी रहे, मेरी जिन्दगी का लक्षय अब केवल मेरी बेटी का भविश्य होगा, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, जिन्दगी फिर इतनी आसान नहीं रह गई थी, कालेज, की लेक्चरशिप तो उसने तुरंथी जहिन कर ली, थी, नौकरी अब उसके लिए शौक नहीं वरनेक, जरूरत बन गई थी, मुश्किलों के इस दौर में भी उस ने हिम्मत नहीं हारी और वक्त के इम्तिहान मेहर, चुनोती का सामना पूरे आत्म विश्वास के साथ किया, उसके साथ घटी बात की जानकारी केवल उसके चंद मित्रों वह परिवार तकी सीमित थी, अंजली ने इस कठि संबल दिया, कालेज में सब की अपेक्षाओं पर खरी उतरती स्मिता ने, घर में भी सारी जिम्मेदारियां बिना कहे ही संभाल ली थी, मामबाबुजी के मार्गदर्शन में अभिजीत का विवाहिक सुशिक्षित एवं सुशील योवती, कविता से तैकर के बड़ी धू के साथ संपन कराया, मामबाबुजी दोनों बहूँ की तारीफ करते नहीं ठकते थे, कत्रा कत्रा होती जिन्दगी सप्रायतन सहेज स्मिता, सारा दिन स्वयम को अनेकानेक जिम्मेदारियों के निर्वाह में व्यस्त रखती, परंतु कभीक भी ननही, पलक जब अपने पा छोटे पापाव, छोटी मा कहती थी, तो कभी उसके दादा दादी, जिन्हें वह बड़े पापाव, बड़ी मा कहती थी, अपनी अपनी तरह से उसे बहलाने का प्रयतन करते थे, स्मिता भी अपनी तरफ से उसे मामबाब दोनों का प्यार देने का पूरा प्रयास करती थी धीरे धीरे समय अपनी रफतार से गुजरता रहा अभी जीत का ट्रांसफर दूसरे शहर में हो गया दिन महीनों में वह महीने सालों में बदलते रहे वसंत वपत जड़ेक के बाद एक आते रहे लंबी बीमारी के बाद ससुर का निधन होने पर घर में सब दुख से भर उठे आशुतोष ने खबर पहुँचने के बाद भी मात्र समवेदना काड भेज कर ही अपने करतव्य की इतिश्री समझ ली बेटे की रिदयविदारक उपेक्षा का दुख मां को गहरा आधात दे गया था जिसे वे साल भर से ज्यादा नहीं जेल पाई और चल बसी समिता एक त सम्मेदारियां कभीक भी वह बेहद ठक जाती थीग पर फिर नए सिरे से जीवन समर में जूजने के लिए स्वयम को तयार कर सजग प्रारी सी उठ खड़ी होती उम्र के हर पड़ाव पर पलक को समिता का पूरा मार्ग दर्शन मिला हर कक्षावल नंबरों से उत्तीर्ण कर अब आकर्शक बुद्धिमान एवं आधुनिक तरुनी बन चुकी थी पारिवारिक संस्कार एवं आधुनिक ताके अध्भुत संगम वाले व्यक्तित्व की स्वामिनी पलक आधुनिक पीरी की सोच के अनुरूपी हर बात तारकेक धंग से सोचने समझने में विश्वास प्रथम श्रेनी में इंटर करने के साथ ही उसका मेडिकल की हर प्रतियोगी परीक्षा में चैयन होने से घर में खुशी की लहर दोड़ गई थी एक लंबे अंतराल के पश्चात स्मिता ने सुख वचैन की सांस ली बेटी के जीवन की एक दिशात होने के सुकून के साथ ही अपनी जिम्मेदारियों का सही निर्वाह कर पाने का संतोश भी था मेडिकल कालेज में दाखिला होते ही पलक भी दूसरे शहर चली गई उसके बाद के 5-6 वर्ष तो जैसे महीनों में बंट कर रह गए हर वर्ष छुट्टियों में पलक के आने पर स्मिता के लिए तो घर म जैसा महौल हो जाता था जितनी बेकरारी से वह बेटी के आने का इनतजार करती थी उसके जाने के बाद उतनी ही बेचेन हो जाती पर उस बेचैनी में भी कहीं गहरा आत्मसंतोश होता था बच्चों के बहतर भविष्य के लिए सभी माम बाप कभी ना कभी इस दौर से को डॉक्टर बन कर अपनी डिग्री प्राप्त करते देख उसके पूरे जीवन की तपस्या मानो सार्थक हो उठी थी पुरानी यादों में खोई स्मिता को समय बीतने का कुछ पता ही न चला था उसने घड़ी पर निगाह डाली उसे आए घंटा भर से कुछ ज्यादा ही हो च पानन वापस तो लोटा दिया था पर रिया के सम्मोख भला बना रहे कर भी वह अपनी नजरों में गिर गया था जहां एक तरफ उसे अपना जूट न पकड़े जाने का संतोश था वहीं दिल के किसी कोने में उन दोनों के साथ किये गए अन्याई का अपराध बोध भी घर वह परिजनों से दूर बेन तहा कमाई कोई रोकने टोकने वाला नहीं ऐसे में महौल के खुलेपन वह समय के खालीपन को भरता रिया जैसी अत्या धुनिक विचारों वाली युवती का संग वह भूल ही गया कि उसकी पतनी दूर भारत में कहीं उसके आने का इंतजार कर र रही है छोटी सी बेटी बात जो रही है रिया के डैडी के उच्चा सामाजेक रुतबे वर रिया द्वारा की ए गए प्रेम निवेदन की पहलने उसे अपने विगत को बिसरा एक नए जीवन की शुरुआत करने के लिए उकसाने में एहम भूमिका निभाई थी जल्द से जल्द समाज में उचा रुदबा हासिल करने के लिए प्रतिस परधा की अंधी दोड में शामिल होकर अपना जमीर मार कर उसने पैसा तो बहुत कमाया परंतु दिल का एक कोना सदैव खाली रहा पैसे से सुविधाएं ही तो खरीदी जा सकती हैं संतोश नहीं वह चाह कर भ जमी संस्कृती में पलीबली रियापती की हर बात तोलपर्ख कर मानती रिया का शक की एवं जगड़ालू स्वभाव अक्सर उसे स्मिता की याद दिला जाता तब पच्चताने के अलावा वह कुछ ना कर पाता उसे हिरानी भी होती थी कि रिया के स्वभाव का ये शक की प बोज तले दबा वह भारत जाने की हिम्मत ही नहीं जुटा पाया रिया के स्वास्थ्य संबंधी टेस्टों की रिपोर्ट देखकर तो उसके पैरों तले जमीन ही खिसक गई थी कैंसर के बेरहम पंजों में दबी वह धीरे-धीरे मौत के मुँँ में जा रही थी आशुतो उसके इलाज में कोई कसर नहीं छोड़ी महंगी से महंगी दवाउं तथा अत्या धुनेक तक्नीकों के सहारे उसे जिंदगी के कुछ वर्ष और मिल गए उन्हीं दिनों अचानक आशुतोष से मिलने एक आकरशक नवयुवकुस के घर पहुचा अपने भतीजे को पहचान में उसे अधिक देर नहीं लगी उसे देखते ही आशुतोष ने उसे गले लगा लिया बिल्कुल उसके छोटे भाई का ही तो प्रतिरुप था रोनित जिसे सामने देखन जाने कितनी भूली बिस्री यादे ताजा हो आई थी बचपन से अपने पिता के मूँ से उनके बड हुआ रोनित कनाडा में स्कॉलशिप पर जब पढ़ने पहुचा तो बरसों से घर से बिछुडे सदस्य से मिलने की तीव रिच्छा दबा न सका और पिता से उनका पता लेकर धूनरता हुआ पहुची गया रिया ने भी उसका परिच्छे जानकर उसकी मिहमाननवाजी में कोई कमी नहीं छूड़ी थी बच्छपन से सब को रिया के खिलाफ बोलते सुनते आये रोनित के मन में रिया की बहुत ही खराब छवी बनी हुई थी पर यहां तो बिल्कुल उल्टा ही मिला था देर तक अपना दुख सुख सुनाने के बाद जब आशुतोश को पता चला क की इधर स्मिता की तबियत हाई ब्लड प्रशर वा कुछ अन्यकारणों से अकसर खराब रहती है तथा कुछ दिन पहले अपेंडिक्स का ओपरेशन भी हो चुका है तो उसे जटका सा लगा था चेहरे पर चिंता की लकीरें उभर आये थी रिया के सामने स्मिता के जिक्र से आशुतोष थोड़ा सकपकाया पर रिया अचम्भित हुए बिना चुपचाप उनकी बाते सुनती रही आशुतोष ने रोनित से सब के पते ले लिये रोनित के जाने के बाद आशुतोष वर रिया के बीच एक बोजिल सा मौन पसर गया आशुतोष को हेरानी हो रही थी कि रिया ने उसके अतीत की, सचाई जानने के बाद भी उससे कोई प्रश्न क्यों नहीं किया, अनुतरित प्रश्नों के भावर से गीरे, आशु तो उसने आखिर इस सन्नाते को तोड़ते हुए, कुछ कहना शुरू किया ही था कि रिया ने अपने निर्बल हाथ से उसकी कलाई पकड़ कर उसे, रोकने का उपक्रम किया तो वह चौक गया, उससे रिया की आवाज सुनाई पड़ी, आशु तुम हैरान, होगी कि मैंने तुम्हारे अतीत के बारे में जान कर, भी तुमसे कोई प्रश्न क्यों नहीं किया, दरसल मैं खुद तुम्हें बताना चाहता था पर बस अब कुछ नहीं बोलो मेरी सुनो, सच तो यह है कि शादी के कुछ वर्षों बाद ही मैं तुम्हारी पहली शादी के बारे में जान गई थी, जब स्मिताजी यहां आई थी तब तो मैं उन्हें नहीं जानती थी, पर काफी दिन बाद हमारी मेड सर्वेट चीना ने मुझे उनके बारे में बताया था, उस दिन उसी ने उनको अटेंड किया था अताह बातों बातों में वह उनका परिछे जान गई थी, तुम्हें खो देने के डर से न चाहते हुए, भी मैं तुमसे कुछ पूछ नहीं पाई, सोचा, जैसे चल, रहा है चलने दू, उनका ध पर मैं विश्वास ना कर सकी, साथ ही, चाहते हुए भी, स्मिता दीदी से कभी माफी न मांग पाई, तुम्, इंडिया जाकर मेरी तरफ से उनसे क्षमा जरूर, मांग लेना, अंजाने में ही सही, मैं उनकी गुनागार, तुम्हें ही, आशुतोश केवल इतना ही कह सका, त तुम्हें मुझें बताना तो चाहिए था, तो क्या तुम्हें नहीं बताना चाहिए था, उस समय, शायद हम दोनों ही अपने अपने स्वार्थ में अंधे हो, गए थे, तुम्हें खो देने के डर से मेरे होंट से ले रहे, पर आज जब जिन्दगी मुझ से दामन चुडा जाने लगी है, मुझे एहसास हो रहा है कि हमने स्मिता के स्खलनाय कह क्या हो पाई कविता और गौराव की शादी, विवाह की दस्वी वर्ष गांट के निमंत्रन पत्र च्छप कर अभी अभी आये थे, कविता बड़े चाव से उन्हें उल्टपलट कर देख रही थी, बांटने, जाना होगा, कुछ गौरव अकेले ही देने जाएंगे, हाँ, कुछ काड ऐसे भी होंगे जिन्हें लेकर वहके जाएगी, सोचते सोचते कविता को उन्पंदित जी की याद, आई जिन्होंने उसके विवाह के समय उसके मांगलिक होने के कारण इस विवाह के अस कफल होने की आशन का प्रकेट की थी, पंदित जी के संदेह के कारण दोनों परिवारों में उल्जने पैदा हो गई थी, ताई जी ने तो अपने इन पंदित जी की बातों से प्रभावित होकर कई पूजापाथ करवा, डाले थे, एक एक करके कविता को अपने विवाह से, संबंधित सभी छोटी बड़ी घटनाई याद आने लगी, कितना तनाव सहा था उसके परिवार वालों ने, विवाह के महपूर्व, उस समय यदि गौरव ने, आधुनिक एवं तरकसंगत विचारों से अपने परिवार, वालों को समझाया बुझाया ना होता तो हो चुक था यह विवाह, कविता को जब गौरव उसके मातापिता एवं ताई जी देखने आये थे तो सभी को दोनों की जोड़ी ऐसी जंची की पहली बार में, ही हाँ हो गई, गौरव के पिता नंद किशोर का अपना व्याव साय था, अच्छा खासा पैसा था, परिवार में गौ भी संतान ना थी, गौरव और उसकी बहन गरिमा ही उनका सर्वस्व थे, गौरव तो वैसे ही उनकी आँख का तारा था, बच्चे ताई जी को बड़ी मा कहकर पुकारते और उन्हे सचमुच में ही बड़ी मा का सम्मान भी देते, गौरव के माता-पिता भी ताई जी को ही घर का मोखिया, मानते थे, घर में छोटे बड़े सभी निरनय उनकी सम्मती से ही लिये जाते थे, जैसा की प्राया होता है, लड़की पसंद आने के, कुछ दिन पश्चात छोटी मोटी रस्म करके रिष्टा पक्का कर दिया गया, इस बीच गौरव और कविता का भीक भार एक दूसरे से मिलने लगे, दोनों के माता-पिता को इसमें कोई आपत्ती भी ना थी, वे स्वयम भी पढ़े लिखे थे और स्वतंत्र विचारों के थे, बच्चों को उँची शिक्षा देने के साथ साथ अपना, पूर्ण विश्वास भी उन्होंने बच्चों को दिया अता, गौराव का आना जाना बड़े सहज रूप में स्वीकार कर लिया गया था, पंदित जी से शगुन और विवाह का महूर्थ निकलवाने ताईजी ही गई थी, पंदित जी ने कन्या और वर दोनों की जन्म पत्री की मान की थी, दूसरे दिन कविता के घर यह संदेशा भिजवाया गया की कन्या की जन्म पत्री भिजवाय, जाय ताकी वर की जन्म पत्री से मिला कर उसके अनुसार ही विवाह का मुहूर्थ निकाला जाए, कविता के मातापिता को भला इसमें क्या आपत्ती हो, सकती थी, उन्होंने वैसा ही किया, तीन दिन पश्चात ताईज कविता के घराई अपने भावी समधी से वे अनुरोध भरे स्वर में बोली कविता के पक्ष में मंगल ग्रा भारी है इसके लिए हमारे पंडित जी का कहना है कि आपके घर में कविता द्वारा तीन दिन पूजा करवाली जाये तो इस ग्रह का प्रकोप कम हो सकता है आपको होगा लेकिन मैं समझती हूँ कि हमें ये करवा ही लेना चाहिए कविता के माता पिता ने इस बात को अधिक तूल न देते हुए अपनी सहमती दे दी और तीन दिन के अनुष्ठान की सारी जिम्मेदारी सहर्ष स्वीकार कर ली दो दिन आराम से गुजर गए और कविता ने जला से रहे हैं फोन रख कर उन्होंने बताया ताई जी के कोई स्वामी जी पधारे हैं ताई जी ने उनको कविता और गौरत की जन्मकुंडली आदी दिखा कर उनकी राय पूछी थी स्वामी जी ने कहा है कि इस ग्रह को शांत करने के लिए तीन दिन नहीं पूरे एक सप ताह तक पूजा करनी चाहिए और उसके उपरांत कन्या के हाथ से बढ़ी मात्रा में साथ प्रकार के अन्य वस्तुए एवं नकद राशी का दान करवाना चाहिए ताई जी ने हमें ऐसा ही करने का आदेश दिया है ये सब सुनकर कविता को अच्छा नहीं लगा एक तो घर में वैसे ही विवाह के कारण काम बढ़ा हुआ था जिस पर दिनरात पंडितों के पूजा पाथ उनके खाने पीने का प्रबंध और उनकी देखभाल वो बेहद परेशान हो उठी कविता जानती थी कि दान्दक्षिना की जो सूची बताई गई है उसमें भी पिताजी का का खर्च होगा वो समझ नहीं पा रही थी कि क्या करे लेकिन मां के चेहरे पर कोई परेशानी नहीं थी उन्होंने ही जैसे तैसे पती और बेटी को समझा बुझा कर धीरज ना खोने के लिए राजी किया उनकी व्यवहारेक बुद्धी यही कहती थी कि लड़की वालों को थ खुड़ा बहुत जुकना ही पड़ता है इस बीच गौरव भी अपनी और अपने माता पिता की ओर से कविता के घर वालों से उन्हें परेशान करने के लिए परेशान करने के लिए एक शमा मांगने आया वह जानता था कि यह सब धकोसला है लेकिन ताई जी की भावनाउं और उनकी ममता की कद्र करते हुए वो उन्हें दुखी नहीं करना चाहता था इसलिए वह भी इसमें सहयोग देने के लिए राजी हो गया था वरना वह और उसके माता पिता किसी भी कारण से कविता के परिवार वालों को अनुचित कष्ट नहीं देना चाहते थे लेकिन क्योंकि मंगल की जो कुद्रिष्टी पूजा के बाद भी बज जाएगी वो उसी पर पड़ेगी उसके पश्चात कविता और गौरव का विवाह बढ़ी धूमधाम से होगा और उनका विवाहिक जीवन संपून रूप से निश्कंटक हो जाएगा ताई जी यह संदेश ल पहली बार उसने गौरव को अपनी ओर से इसमें सम्मिलित करने का सोचा उसने गौरव से मिलकर उसे सारी बात बताए गौरव की भी वही प्रतिक्रिया हुई जिस की कविता को आशा थी वो सीधा घर गया और अपने परिवार वालों को अपना निर्नय सुना डाला यदी आ मानेगे तो मैं कविता तो क्या किसी भी अन्य लड़की से विवाह नहीं करूंगा और जीवन भर अविवाहित रहूंगा मैं आपको दुखी नहीं करना चाहता आपकी भावनाओं को ठेस नहीं पहुचाना चाहता नहीं तो मैं पूजा करने की बात पर ही आप को रोक देत लेकिन अब तो हदी हो गई है आप लोगों को मैंने अपना फैसला सुना दिया है अब आगे आपकी इच्छा ताई जी का रोरो कर बुरा हाल था उन्हें तो यही चिंता खाये जा रही थी कि कविता के एकमान गलिक होने से गौरव का अनिष्ट न हो लेकिन गौरव उन की ब गौरव ने यही पट्टी पढ़ाई थी कि तुम पर कैसा भी दबाव डाला जाए तुम टस से मजना होना भले ही कितनी मिन्नते करें जबर्दस्ती करें किसी भी दशा में तुम अपना फैसला ना बदलना भला कही मनुश्यों के विवाह जानवरों से भी होते हैं भले ही जूट मूट कहीं क्यूं ना हो कविता तो वैसे ही ताई जी के इस प्रस्ताव को सुन कर आपे से बाहर हो रही थी उस पर गौरव ने उसकी बात को सम्मान देकर उसकी हिम्मत को बढ़ाया था साथ ही गौरव ने ये भी बता दिया था कि उसके माता-पिता को कविता बहु ही नहीं होगा कि गौरव जीवन भर अविवाहित रहे वे तो न जाने कितने वर्षों से उसके विवाह के सपने देख रही थी और उसकी बहू के लिए उन्होंने अच्छे से अच्छे जेवर सहेज कर रखे हुए थे लेकिन पुरानी रुधियों में जकडी अशिक्षित त और अगर फिर भी ताई जी ने स्वीकृती न दी तो दोनों के मातापिता की स्वीकृती तो है ही वे चुपचप शादी कर लेंगे कविता को गौरव की बातों ने बहुत बड़ा सहारा दिया था पर क्या ताई जी ऐसे ही मान गई थी घर छोड़ जाने और आजीवन से हो गया कविता एक भरपूर ग्रहस थी के हर सुख से संपन थी धन संपती अच्छा पती बैया स्कूलों में पढ़ते लाड़ले बच्चे और अपने सासससुर की वल दुलारी बहू थी बस उसके वेवाहिक जीवन का एक खलनायक था मंगल ग्रह जिस पर गौरव की सहाय कविता एवं प्रोत्साहन से कविता ने विजय पाई थी कभीक भी परिवार के सभी सदस्य मंगल ग्रह की पूजा और नकली विवाह की बाते याद करते हैं तो ताई जी सबसे अधिक दिल खोल कर हस्ती काफी देर से अकेली बैठी कविता इन्ही मधूर स्मृतियों में ख तैक किया की अपने सफल विवाह की दस्वी वर्ष गांट का सब से पहला निमंत रनपत्र वह आज ही पंडित जी को देने स्वयम जाएगी ऐसा निर्नय लेते ही उसके चेहरे पर एक शरारत भरी मुस्कान उभराई